नमस्कार दोस्त, मैं वीदी का राश्पुत, स्वागत करती है आपके अपने सुप्रीम बावनिस चाहिपप, समझे तरीं बाहर चाहिए, सुप्रीम बावनिस को आप से मिल प्यार और स्नेग ले सुप्रीम बावनिस की लिए आपकी आप भारियों, चैनल को जादा करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, तो चलिए, श्रुबात करते हैं आज की ताजरीं खबरों से रमित पिमारियों से बचने के लिए, जैसे मलेरिया, टाइफाइड, टेंगु इत्यादी बिमारियों से बचने के लिए रमिड़ अपने हातों से नालियों की सफाई कर रहे हैं आप वीडियो में साब देख सकते हैं कि महिला स्वेम अपने हातों से सफाई कर रही है जहां रोड में बहता गंदा पानी देख समझ सकते हैं कि हालत कितनी गंभीर है तो वही सरपन सची उत्वारा स्वेक्षता अभियान के नाम पर लाखों रुपय के बिल बाउचर लगाये जाते हैं और रासी आहरान कर ली जाती है वह जमीनी इस्तर पर नतीजे आपके सामने हैं और सबसे बड़ी बात यहां कि यहां का गंदा पानी लांजी किरनापूर छेतर के विदहायक हीना कावरे के ग्रह निवास के समीप से निकासी नाली के माध्यम से रोड पर जा रहा है वह हैंडपाम के असपास भी गंद्गी वह सोकपिट गढड़ा भी नहीं बनाया गया जिसे विधा के ग्रह ग्राम सोनपूरी होने के बाउजूद हालत इतनी गंबिर है कि नालियों की साफ सफाई ही नहीं की जाती वहीं ग्रामिलवा वाल्ड के पंच द्वारा बताया गया कि सर्पन से सच्चिव को कई बार सिकायत की गई फिर भी कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है एवं सर्पन सच्चिव द्वारा अंदेखा किया जा रहा है और नहीं विधायक मेडम ध्यान नहीं दे रही है जिसके संबन में ग्राम पंचात किरनपूर ससीव से चर्चा की गई तो कहा गया कि हमारे दुवारा हर साल नालियों की सफ़ाई की जाती है सुप्रेम पावर नियूज के लिए किरनपूर से भिमराओ डोंगरे किरिपो यह सफाई कर रहे हो यह कोई को बता है सफाई करने के लिए कोई नएन कपर रहे हूं कि अहँग कर रहा हूं यह भाईया अप्छचा नाली कि घैन प्रश्चा चापते ए किसी को बता है क्या नहीं बता है वो तो सक्चियो आया था नहीं को नहीं आया था उसको समझाते हैं